गो, नमस्कर खिषान शात्यों एक बार फिर से और आप की बीच अपने वीडियो ले कर दोस्तो आज ही इस वीडियो में मैं चर्चा करने वाला हूँ क्रसी रसायन के एक इनसेक्टेसाइड के ऊपर जो की पेटेंडेड है जी हाँ दोस्तो मैं बात कर रहा हूँ क्रसी रसायन के टेले श्ट्राकी जो की इमीडा क्लोरोपीट के साथ में बाय पेंथरिन का कॉम्बिनेशन होता है और इसमें जो है इमीडा क्लोरोपीट की जो मातरा होती है 20% होती है साथ में बाय पेंथरिन इसमें 6% होता है दोस्तों ये सभी प्रकार के रस्चुसक कीटों के लिए बहुत अच्छा इंसेक्टिसाइड माना गया है कमपनी का कहना ये है कि यदि इस इंसेक्टिसाइड का उपयोग आप रस्चुसक कीटों के लिए करते हैं तो रस्चुसक कीटों में डेफिनेटली आपको इसके अच्छे रिजालिट देखने को मिलते हैं इसका जो कारे प्रनाली इस प्रकार से है कि ये सबी जो रस्चुसक कीट होते हैं उसमें उनके नर्वस सिस्टम को डिस्ट्रॉय कर देता है जिससे कि वे अपना भोजन और खाना दोनों ही निक कर पाते इस कारण से वे खतम हो जाते हैं और तीन दिन में ये अपना रिजल्ट आसानी से दिखा देता है किसी भी पाउधे पर किसी भी फसल में अटेक हुआ होगा तो और ये काफी अच्छा उत्पादन देने वाला एक अच्छा रिजल्ट देने वाला प्रोड़क्ट है जैसे कि आपको यहाँ पर वीडियो में मैं बता रहा हूँ 20% के साथ में इसमें 6% बाइपेंतरीन होता है और सभी प्रकार के रश्चूसक के लिए एक अच्छा रिजल्ट प्रोड़क्ट है और ये पेटेंट है चुकि दूसरी कमपनी इसको बना कर तयार नहीं कर सकती करसी रसायन द्वारा इसको बना कर तयार किया गया है 20% इसमें इमीडा क्लोरोपीट के साथ में बाइपेंतरीन है और ये सभी प्रकार के रश्चूसक के लिए एक अच्छा विकल्प है अज रश्चूसक के मिनास के लिए एक अच्छा विकल्प है याँ पर देखने को मिलता है दोस्तों मार्केट में इसके प्राइस की बात करूँ मैं आपको तो यह आपको 3,000-3200 रुपे लिटर के आसपास मिल जाएगा और इसका प्रती एकर का डोज की मैं बात करता हूँ तो इसका जो है 150 ml प्रती एकर का डोज है जो की जादा बहुत कम डोज है लेकिन इसका जो रिजल्ट है काफी अच्छे हैं 150 ml प्रती एकर का डोज है किसी भी फसल में डलवा सकते हैं जैसे की धान की फसल में तना छेदक हो गया मटर की फसल में फल छेदक हो गया माउ, मच्चर, भुनगी, अंडे, फिपली, पेबी इसके अच्छे रिजल्ट है आपको आयोप वीडियो अच्छी लगे होगी वीडियो अच्छी लोगी लाइक करें